नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra. साल 2020 का प्रथम Surya Grahan लगने जा रहा है, जो आषाढ़ महीने के अमावस्या को रहेगा। इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ होंगे। छह ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे। वहीं ये भयंकर Surya Grahan रहने वाला है, क्योंकि ये काफ़ी लंबा Surya Grahan रहने वाला है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि 21 जून को पड़ने वाला Surya Grahan सभी राशियों पर अपना अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु सभी राशियों में से सात राशियों की पलटेगी किस्मत और पाँच राशियों को होगा भयंकर नुकसान। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि इस ग्रहण का प्रभाव कई देशों पर भी पड़ेगा और साथ ही साथ आपकी राशि पर भी देखने को मिलेगा। दोस्तों, जैसे कि कई देशों में तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएँ हो सकती है। 21 जून को पड़ने वाला Surya Grahan, इसका सही समय और सूतक काल। दोस्तों, इसके अलावा कौन-कौन सी राशियाँ भाग्यशाली रहेंगी और किस राशियों पर इसका नुकसान यानी भयंकर प्रभाव पड़ने वाला है, ये भी हम आपको बताएँगे। तो दोस्तों, आपको जानकारी के लिए बता दें कि ये भारत समेत कई हिस्सों में ये दिखाई देगा और ये भी बताएँगे कि किस-किस देश में इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। ग्रहण काल का सूतक काल का समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली सावधानियां, उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको हम बताएँगे। इसके साथ ही दोस्तों, उन सभी शुभ कार्यों के बारे में भी बताएँगे, क्योंकि ग्रहण काल के दौरान आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपको निश्चित तौर पर इसका शुभ परिणाम मिलेगा। और क्या करेंगे जिससे आपको नुकसान ना हो। अपने जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आपको यानी कि 21 जून में जो लगने वाला Surya Grahan है, यह 2020 का पहला Surya Grahan है और इसमें अगर आप कोई शुभ कार्य यानी कि वर्जित है, लेकिन फिर भी अगर आप इस समय कोई सूर्य संबंधित जाप करते हैं या भगवत चर्चना करते हैं तो आपकी सारी यानी जो मुश्किलें हैं वो भी कम होती नजर आएँगी। लेकिन दोस्तों, पूजा वर्जित है, पूजा ना करें, भगवान की मूर्तियों को ना छुए। दोस्तों, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपसे विनम्र निवेदन है। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और इसे इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो दोस्तों, ये Surya Grahan भारत में भी दिखाई देगा, इसके लिए इसका बुरा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपको बताएँगे कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस Surya Grahan का प्रभाव आपको यानी कि इन सभी बारह राशियों पर देखने को मिलेगा। दोस्तों, सात राशियों की पलटेगी किस्मत और पांच राशियों को होगा भयंकर नुकसान। दोस्तों, तो आइए जानते हैं वो कौन-कौन सी सात राशियां जो भाग्यशाली हैं, जिनकी पलट रही है किस्मत, और वो कौन सी पांच राशियां हैं जिनके बारे में यानी कि यहाँ पर नुकसान होने वाला है, जो कि आप पहले से ही अलर्ट हो जाएँगे तो आपका नुकसान नहीं हो पाएगा।
दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि 21 जून को Surya Grahan साल 2020 में भारत सहित कई देशों पर इसका असर देखने को मिलेगा। Australia, America, Bharat, South Africa यानी अटलांटिक कई ये महाद्वीपों में भी दिखाई देगा। अब बात करें अगर सूतक काल की तो ग्रहण काल सुबह दस बजकर तीस मिनट से दोपहर दो बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। यानी कि यह सुबह दस दस बजकर इकतीस मिनट से प्रारंभ होगा और दोपहर के दो बजकर पाँच मिनट तक इसका समय रहेगा ग्रहण काल का। और दोस्तों, सूतक काल 20 जून को रात से दस बजकर बीस मिनट से प्रारंभ होगा। सूतक काल में यानी कि बच्चे और जो बीमार अवस्था में पड़े हुए हैं रोगी को छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दौरान खान पीन के पदार्थों में आप तुलसी के दल का सेवन करिए, सूतक काल में तो आपको लाभदायक रहेगा। किसी भी प्रकार का आप इसमें चाकू, सुई, सब्जी या धारदार वाली वस्तुओं का इस्तेमाल ना करें। गर्भवती महिलाओं को इस समय यानी बाहर नहीं जाना चाहिए। आप जहाँ पर हैं वहीं पर पानी का व्यवस्था करके वहीं पर रहें। हालांकि इस समय आपको लिक्विड पीना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को भोजन नहीं करना चाहिए और अपने जिस कमरे में है उस कमरे से आपको डेहरी को डांकना नहीं चाहिए, बाहर नहीं जाना चाहिए और आपको सोना नहीं चाहिए। किसी भी धारदार वस्तु को छूना नहीं चाहिए। भोजन ना करें, लिक्विड का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन तुलसी के पत्ते का दल डालकर। दोस्तों, ग्रहण काल में काफ़ी महत्वपूर्ण सावधानियां जो आपको बरतनी है चाहिए, ख़ास तौर पर कोई भी ग्रहण काल में सूतक काल जब लगता है तो दोस्तों इस जो ये 2020 का पहला Surya Grahan लग, लग रहा है तो इसमें आपको Surya Grahan का आप जब सूतक काल लगेगा तो इसका असर सभी राशियों पर देखा जा सकता है। खासकर दोस्तों इस ग्रहण काल के समय ज़रूरतमंद लोगों को दान कर सकते हैं और इस समय आप सूर्य संबंधित स्त्रोत का और उनके मंत्रों का जाप कर सकते हैं। किसी ग्रंथ का जाप कर सकते हैं, जैसे श्रीमद् भागवत महापुराण, गीता, हर एक ग्रंथ का आप जाप या उसका पाठ कर सकते हैं तो आपको फल मिलेगा। दोस्तों, यहाँ पर कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित माना गया है, इसलिए कोई भी शुभ कार्य करना करें, मूर्तियों को ना छुएं, तुलसी के पत्ते का सेवन करें। अगर बात करें 2020 में लगने वाले यह Surya Grahan के आपके इफेक्ट पर डालने क्या क्या डालेगा तो दोस्तों इसमें आपको कोई शुभ कार्य ना करें। पैसे से जुड़े, धन से जुड़े कोई भी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है इसमें, परंतु यह Surya Grahan हमारे देश के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला नहीं हो सकता, क्योंकि इसका अशुभ प्रभाव पड़ रहा है तो कई नकारात्मक चीज़ों को ला सकता है, कई मुसीबतों को भी ला सकता है। हमारे देश में ऐसी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कई आपदाएं हो सकती हैं, कई देशों से हमारे युद्ध जैसी स्थितियां बन सकती है। दोस्तों, जो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि वो कौन सी भाग्यशाली राशियाँ हैं, सात राशियाँ, और कौन सी वो जिनको नुकसान हो रहा है पांच राशियों के बारे में, तो हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर मेष राशि की तो दोस्तों, मेष राशि वाले जातकों के लिए शुभ परिणाम लेकर आएगा यह Surya Grahan. आपके करियर में, आपके जॉब में आपको तरक्की मिलती नजर आ रही है और अगर जो लोग पहले से जॉब कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर ट्रांसफ़र और प्रमोशन के योग बने हुए हैं। यहाँ पर आपको सफलता मिल सकती है और यहाँ पर मेष राशि वाले जातकों को सामाजिक स्थिति आपकी मजबूत होगी। अगर बात करें हम वृषभ राशि वालों के लिए तो वृषभ राशि वालों आपके लिए यहाँ पर बुरा प्रभाव देखने को मिल सकता है। निवेश ना करें, धन का निवेश ना करें और आपको इस समय पैसे से संबंधित किसी किसी भी चीज़ को किसी को उधार लेन देन ना करें। हालाँकि आपको सफलता ज़रूर मिल सकती है। आपके करियर में अगर व्यवसाय कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए शुभ कहा जा सकता है। अगर बात करें हम मिथुन राशि वालों के लिए तो मिथुन राशि वालों आपके लिए यह शुभ संकेत साबित होगा यह Surya Grahan, चूँकि यहाँ पर आपको धन के मामले में आपको कई स्रोत बन रहे हैं और आप जो फैसला लेंगे वो आपके पक्ष में होगा। आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहने वाली है। राजनीति से जुड़े लोगों को इस समय उनका यानी कि पराक्रम बढ़ेगा और उत्साह बढ़ेगा, नई जिम्मेदारी मिल सकती है। बात करें अगर हम यहाँ पर आपके कर्क राशि वालों के लिए तो कर्क राशि वालों खर्चों में थोड़ा सा नियंत्रण करना होगा। खर्चा बढ़ सकता है, वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। धन से संबंधित किसी भी चीज़ की आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो आपको जीवन में सफलता तो मिलेगी, आप पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है, लेकिन फिर भी मधुरता बरकरार रखिए, अपनी वाणी पर संयम रखें, वैवाहिक जीवन को सुखमय रहने की बनाने की कोशिश करिए। बात करें अगर सिंह राशि वालों के लिए तो सिंह राशि वालों आपके जीवन में थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। उन परेशानियों को, उन वाद विवाद को खत्म करने के लिए आपको पॉजिटिविटी रहने की आवश्यकता है। यानी आने वाला समय आपके लिए अच्छा तो रहेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पर सजग रहने की आवश्यकता है, अलर्ट रहने की आवश्यकता है। बात करें अगर कन्या राशि वालों के लिए तो कन्या राशि वालों शुभ परिणाम लेकर यह Surya Grahan आपके लिए आ रहा है। आपके लिए यहाँ पर जो लोग व्यवसाय कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर बढ़िया यानी आमदनी के स्रोत बन रहे हैं। ये ग्रहण के दौरान आपको सावधान भी रहने की आवश्यकता है। कन्या राशि वालों, धन के मामले में आप सोच विचार कर पैसा लगाएं और किसी को आप अपना खास आदमी जो आपसे मनमुटाव तो हो सकता है, लेकिन फिर भी धन के मामले में कई स्रोत बन रहे हैं, तो यहाँ पर लेन देन से तो बचना होगा, लेकिन आपके पास धन की समस्या नहीं आएगी। और यहाँ पर आपका जो पारिवारिक माहौल है वो बेहद खुशमय हो सकता है। आपके धन में इजाफा होगा, कई धन के स्रोत बन रहे हैं और कई अहम फैसले भी आप ले सकते हैं। बात करें अगर यहाँ पर हम तुला राशि वालों के लिए तो तुला राशि वालों आपके लिए ये आर्थिक स्थितियाँ आपके सुधारने में सहायता करेगा। आपके किसी भी प्रकार की जो समस्या है या बदलाव आपके लिए हो सकता है इस Surya Grahan के दरमियान। आप खुद को सावधानी पूर्वक रखने की कोशिश करिए और अपने बाड़ी पर नियंत्रण रखिए। बात करें अगर हम वृश्चिक राशि वालों के लिए तो वृश्चिक राशि वालों ये जो आपके लिए Surya Grahan है 21 जून का, ये आपके लिए थोड़ा सा तकलीफदायक होगा। जैसे कि हमने कहा था कि पांच राशियों को होगा भयंकर नुकसान। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में अगर आप अपना भाग आजमाना चाहते हैं तो ऐसा ना करें, नहीं तो आपको दिक्कतें हो सकती है, घाटे में हो सकते हैं। तो यहाँ पर वृश्चिक राशि वालों आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। तो वृश्चिक राशि वालों आपको सावधान रहने की आवश्यकता है और आप अपने बाड़ी पर, अपने आप व्यवसाय पर और अपने यानी ज़िम्मेदारी पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता है। बात करें धनु राशि वालों के लिए तो यह, यहाँ पर आपकी जो आर्थिक स्थितियाँ हैं उसको सुधारने में आप सहायता करें या खुद ध्यान दें। किसी भी प्रकार का बदलाव या फिर किसी भी प्रकार का दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है इस Surya Grahan में। दोस्तों, इस समय धनुराशि वालों कई सावधानी आपको बरतनी है। हालांकि वाणी पे आपको नियंत्रण करना है, क्योंकि इस वाणी से ही आप लोगों को अपनी ओर आकर्षित तो करेंगे, लेकिन यही वाणी किसी न किसी को आपको जो प्रिय लगता है उसको बुरी भी लग सकती है। प्रोफेशनल लाइफ में आपको यहाँ पर बेहतरीन संबंध बनाए रखने की आवश्यकता है। संतान का सुख मिलता नजर आ रहा है। बात करें अगर मकर राशि वालों के लिए तो मकर राशि वालों, ये Surya Grahan आपके लिए चार चांद लगने वाला है। आपको धन संचय और धन इनकम के स्रोत तो बनेंगे ही, साथ ही साथ आपका पारिवारिक माहौल रहेगा। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए बेहतर कहा जा सकता है। आप अपने करियर को संवारने में लगे हुए हैं, एक अच्छी नौकरी आपका इंतजार कर रही है और आप लोगों को समझ रहे हैं, लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। घर परिवार आपको जो जिम्मेदारी आपके लिए दी गई है उसे आप अच्छी तरीके से कर भी पा रहे हैं। आपकी वित्तीय स्थिति मजबूत होगी। बात करें अगर कुंभ राशि वालों के लिए तो कुंभ राशि वालों बदलाव की स्थिति बनी हुई है, यानी कि आप चाहे व्यवसाय कर रहे हो या आप नौकरी कर रहे हैं, व्यवसाय यानी कि आपको इन क्षेत्रों में बदलाव दिख रहा है। थोड़ा सा आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें तो आपके लिए बेहतर होगा। आपको दोस्तों से मुलाकात हो सकती है, धन दौलत ऐश्वर्य संपत्ति में वृद्धि हो सकती है, समाज में मान सम्मान आपका बढ़ सकता है, लेकिन अपनी वाणी पर कंट्रोल बनाए रखें। सामाजिक क्षेत्र में कोई ऐसा काम कर सकते हैं जो आपको लोगों को यानी कि प्रिय लगेंगे और हितकर लगेंगे, तो ये समय आपके लिए बेहतर है। अब अगर अगली राशि की बात करें मीन राशि वालों को, तो मीन राशि वालों आपका ये Surya Grahan काफ़ी अच्छा प्रभाव रहने वाला है, महत्वपूर्ण रहने वाला है आपके लिए। संतान संवाद में और पराक्रम में आपका जोश बढ़ेगा। संतान पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। लोगों के प्रति आपका नज़रिया बदलेगा। वरिष्ठ लोगों या अधिकारियों से आपकी मुलाकात हो सकती है। प्रोफेशनल लोगों से संवाद और मधुरता आपकी बरकरार रहेगी। यहाँ पर आपको संबंध अच्छे बनाए रखने की आवश्यकता भी है। इससे यह ग्रहण आपके लिए शुभ रहेगा। आपका ध्यान पूजा पाठ में ज़्यादा रहेगा। मीन राशि वालों, यहाँ पर आप अनेक प्रकार के सुख सुविधाओं के साथ धन ऐश्वर्य में वृद्धि करते नजर आएंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, साल 2020 में लगने वाला यह Surya Grahan आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों, यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन राशियों में से सात राशियों की अच्छी किस्मत पलट रही है और पांच राशियों को सावधान रहने की आवश्यकता है। तो दोस्तों, ये था आपके लिए जो 21 जून का Surya Grahan है। दोस्तों, उपाय के तौर पर सूर्य से संबंधित आप उपाय करें। आप उनको पूजा पाठ वर्जित है, लेकिन फिर भी आप धार्मिक ग्रंथों को पढ़ सकते हैं, उनका नाम ले सकते हैं, उनके मंत्रों का जाप कर सकते हैं। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।